अस्सलाम उलेकुम इस वीडियो बनाने का मकसद यह है कि जो उमान में नाया अदमी आना चाहता है उमान में जो नाया अदमी आना चाहता है उसका सेलेरी क्या है हेलपर का सेलेरी क्या है डरेवर का सेलेरी क्या है कारपेंटर का सेलेरी क्या है वुमान का कौन सा कमपनी अच्छा है कौन सा कमपनी खराब है ये वीडियो में आपको सभी बात पताऊंगा प्लीज हमारे चैलन्ग पे बने रहे और इस वीडियो को पूरा देखे और साथ में नाए है तो प्लीज सब्सक्राइब करें तो आज का वीडियो बनाने का मकसद लिए है कि आप लोग सुनी लिए हैं हेलपर एलेक्टिशन कारपेंटर कलंबर ड्रेवर ये सब का से लेरी क्या है कितना गंटा ड्यूटी है कौन सा कंपनी सई है कौन सा कंपनी गलत है मैं आपको इस वीडियो में जरूर बताऊंगा तो बने रहे हमारे चैलन्ग पे हां तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैलन्ग पे मेरा नाम मुहमद अफ्ताब आलम आप देख रहे हैं अफ्ताब ब्लॉक टेक नाय हेलपर जो आना चाहता है उसका सेलेरी उमान में बरी बरी कंपनी है जैसे अलनाबा हुआ लेवलों का है अलनाबा हुआ हुआ कि तरह बहुत सारा कंपनी है जो उमान में है मैं आपको बताना चाहता हुँ कि अलनाबा में जो आओगे आप तो 80 असी रियाल से लेरी है उसमें खाना उना सब आपको मिलेगा कंपनी की तरफ से मेडिकल इंसुरेंट सब कुछ है और पलस उसमें आपको रूम उम भी है ट सब कुछ कंपनी का है सबसे बरी कंपनी अलनाबा है उमान में अभी के दूसरा कंपनी आ रहा है जो अभी धमाल मचाय हुआ है ओ आईजी ओ आईजी भी बहुत ही अच्छा कंपनी है उसमें 100 है 100 से लेरी है और खाना पीना सब कंपनी का है जितना भी सब कुछ कंपनी का है उमान में भरी कमपणी में फैदा नहीं, छोटा मोटा कमपणी जहां ज़ाद नहीं 50-100 आदमी काम करने वाला है, उसमें बहुत ही अच्छा है, आपको सेटिंग है, काम है, सेले रही अच्छा है, किसी किसी जगह 120 सेले रही है, और किसी जगह 80 है, फलस 20 है, ऐसा है तो आपको बता रहा हूँ उमान में आना, तो सबसे पहले यहाँ उमान में खर्चा जो है 20 रियाल, आपको कम से कम 20 रियाल तो खर्चा है, पलस फून का अगर आपको आदिये इंटरनेट चाहिए, तो फून में 5 रियाल, 4 रियाल खर्चा होगा, यही यह उमान का खर्चा है अगर आपका सेलेडी 120 है तो अच्छा है ठीक है उतना खराब भी नहीं बोल सकते हैं बहुत अच्छा भी है तो यही है कि उमान में लेबर लोग का यह सलेरी है और बहुत सारा लोग बिल्डिंग में काम करते हैं बिल्डिंग में जो बिल्डिंग बनाने का नाय नाय बिल्डिंग बनता है उसमें काम करता है तो duty कम है over time लगा कि उसका सलेरी अच्छा खासा हो जाता है दूसरा electrician का 170 सलेरी है BCC company और बहुत सारा company है यहां उमान में तो 170-80 सलेरी है electrician का खाना उना company देता है और बहुत सारा company है उमान में जो आपको खाना पुर्वाइट करता है यह वीडियो बनाने का carpenter का भी हुए है 170-160 सलेरी खाना उना आगर बड़ी company है खाना उना भी देता है आपको हो गया का plumber का plumber का देखो 150-140 इस तरह से सब company में चल रहा है और last में जो आता है driver का house driver का 170-90-160 इस तरह से सलेरी है और company में 170-150-170 इस तरह से सलेरी है तो आप लोगों को इस वीडियो को में बनाया आप सभी का मैं शुक्र अदा करना चाहता हूं कि जो इस वीडियो को पूरा देख रहे हैं और thank you so much क्यूल रहे हैं फज़ लुटने कांए के सब बनाया आप रहे हैं यू कि यू कर वanza है